हेलो गाइस, स्वागत है आज के हमारे नई वीडियो में। आज आपको बताते हैं कि बहुत जन का कमेंट आ रहा था कि मैडम हम अमरूद गाछ लगाए हैं, मेरा अमरूद फर नहीं रहा है। आम का पेड़ हो चाहे फलने वाला कोई भी पेड़ हो, वो फल नहीं रहा है, उसका कारण बताएंगे और उसका आपको टोटका भी बताएंगे कि आप खुद से कर कर ये आम हो या अमरूद हो या कोई भी फल आप लगा रहे हो तो आपको फलने के लिए बता रहे थे। कोई भी हो पेड़, जैसे कि आम अमरूद आपको बताएं और आपका फल नहीं रहा है, फूल दे रहा है। जैसे कि आपको हम ये दिखा रहे हैं अमरूद का पेड़ है, इसमें फूल दे रहा है और इसका फूल जो झड़ जा रहा है। कोई कोई पेड़ होता है जो बंझोर फूल देता है, या कोई ऐसा वृक्ष होता है कि फल के साथ फूल भी देता है और साथ में कली भी लगता है फल का, वो फल झड़ जाता है। इसका कारण कुछ होता है, इसका हम टोटका आपको बताएंगे। आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे वीडियो को कर दे लाइक और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, और इसी तरह के हमारे चैनल पे आपको वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। आपका अमरूद फरने लगेगा। कुछ आपको टोटका बताते हैं। ये अमरूद का पेड़ है, अमरूद का पेड़ आपको पाँच साल में फरने लगता है। तो ये हमारा पाँच साल हो गया अमरूद का पेड़ और इसमें फूल लग रहा है पर फल नहीं दे रहा है। तो इसका हम कुछ टोटका करने वाले थे, तो सोचे आप लोग को इसका वीडियो बता दें, ताकि कुछ लोग का कमेंट आ रहा था कि फल वगैरह लग रहा है पर गिर जा रहा है, तो हम बोले कि कुछ जानकारी भी हो जाएगा आपको और इस चीज़ का हमारा वीडियो भी बन जाएगा। और ये चीज़ हम खुद करने ही जा रहे थे। तो कुछ ऐसा आप कील ले लें, हम छोटा कील लिए हैं क्योंकि हमारा जो ये तना है ज़्यादा मोटा नहीं है, तो इसलिए हम छोटा लिए हैं, पर कील है ये। यदि आपका विशाल पेड़ है और फल नहीं दे रहा है तो आप इसे थोड़ा सा लंबा ले सकते हैं। हम छोटा कील लिए हैं, आप छोटा कील से भी टोटका हो सकता है और ये बड़ा कील से भी हो सकता है। तो हम ये छोटा कील लिए हैं और इस कील को आपको यहाँ डालना है, तो आपका पेड़ में फल लगने लगेगा, फूल के साथ फल भी लगने लगेगा। तो आपको किस तरह डालना है, इस तरह आप इसके अंदर दबा दें और कोई चीज़ से ठोक दें ताकि ये जो कील है इसके अंदर गल जाएगा। ठीक हल्का जड़ के नीचे ये आराम से आपका ये पेड़ में कील जा चुका है। अब ये फल झड़ जा रहा है या फूल झड़ जा रहा है तो इसका फल या फूल झड़ेगा नहीं, ये आपका अमरूद का पेड़ है, ये फरेगा। तो आपके घर में भी कुछ ऐसा वृक्ष है और फूल और फल झड़ जा रहा है तो आप ये टोटका करें, आपको ये छः महीना का अंतर पे ये पता चल जाएगा कि इसका फूल नहीं झड़ेगा और फल के साथ आपको ये फल। अगर आपको हमारा जानकारी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी तरह का हमारा वीडियो आपको आपके पास पहुंचता रहेगा। इसी तरह आप एक परिवार का तरह जुड़ते रहें और कमेंट करें, तभी पता चलेगा कि एक परिवार बन गए हैं आप हमारा। और कुछ ऐसा पेड़ पौधा आपके घर में जो फल नहीं दे रहा है, फूल नहीं दे रहा है, कमेंट ज़रूर करें, तभी तो हमको जानकारी होगा कि आपको क्या आपका पेड़ पौधा का तकलीफ़ है, हम जान सकते हैं और उस जानकारी से ही उस वृक्ष में फूल या फल ला सकते हैं। धन्यवाद।